कविता के बारे में मेरा दृष्टिकोण। गोपालदास नीरज। जब लिखने के लिए लिखा जाता है, तब जो कुछ लिखा जाता है, उसका नाम है गद्य। पर जब लिखे बिना न रहा जाए और जो खुद लिख लिख जाए, उसका नाम है कविता। मेरे जीवन में कविता लिखी नहीं गई, खुद लिख लिख गई है। ऐसे ही जैसे पहाड़ों पर निर्झर, फूलों और ओस की कहानी लिखी जाती है। जिस प्रकार जल जल कर बुझ जाना दीपक के जीवन की विवशता है, उसी प्रकार गा गाकर चुप हो जाना मेरे जीवन की मजबूरी है। मजबूरी यानी वह मेरे अस्तित्व की शर्त है, अनिवार्यता है, और इसलिए मैं उसे नहीं, वह मुझे बांधे हुए है। वह मुक्त है और मोक्ष भी। तभी तो न वो किसी वाद की अनुगामिनी है और न किसी सिद्धांत की भामिनी। वह मुझसे ही नहीं, दूसरों से भी कहती है, तुम लिखो हर बात चाहे जिस तरह चाहो, काव्य को पर वाद का कंगन न बनने दो। क्योंकि वह यह मानती है, आयु है जितनी समय की, गीत की उतनी उम्र है, चांदनी जब से हंसी है, रागिनी तब से मुखर है। जिंदगी गीता स्वयं है, जान ले गाना अगर हम, हर सिसकती सांस लय है, हर छलकता अश्रु स्वर है। उत्तर से दक्षिण, पूरब से पश्चिम और धरती से आकाश तक जो कुछ भी प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से हमारी प्राण सत्ता को प्रभावित करता है, वह सब कुछ उसका विषय है। चाहे वो अंधकार हो या प्रकाश, जन्म हो या मृत्यु, सुख हो या दुख, राग हो या विराग, धूप हो या छां, संघर्ष हो या शांति, चाहे वो किसी प्रवासी की सूनी सांझ हो अथवा किसी संयोगी की सुबह, चाहे वो तपती जलती हुई किसी श्रमिक की दोपहर हो अथवा प्रणय केली में रत किसी प्रेयसी की चांदनी रात। जहां तक जीवन है, जहां तक मनुष्य है, जहां तक सृष्टि है, वहां तक उसको गति है। उसके लिए कुछ भी त्याज नहीं है। अशिव को शिव, असुंदर को सुंदर और असत्य को वह सत्य बनाना चाहती है। यही उसके गाने का ध्येय है और यही उसके रोने का अर्थ है। उसने शब्दों का जो महल बनाया है, उसमें दीवाने खास जैसी कोई चीज नहीं है। वहां केवल दीवाने आम ही है।
और उसमें प्रत्येक व्यक्ति, प्रत्येक जाति, प्रत्येक वर्ण बिना किसी संकोच के प्रवेश कर सकता है और आमने सामने खड़ा होकर अपनी बात कह सकता है। उसके पास सबको सुनने की सहिष्णुता है, क्योंकि उसने यह माना है कि सत्य किसी एक की थाती नहीं और नहीं उसका एक रास्ता है। वो फुटपाथ पर भूख से छटपटाते हुए भिखारी के पास भी मिल सकता है और वर्षों से अंधेरे में पड़े हुए एक खंडहर में भी। इसीलिए उसने गाया है, इस द्वार क्यों न जाऊँ, उस द्वार क्यों न जाऊँ, घर पा गया तुम्हारा, मैं घर बदल बदल कर। मेरी मान्यता है कि साहित्य के लिए मनुष्य से बड़ा और कोई दूसरा सत्य संसार में नहीं है और उसे पा लेने में ही उसकी सार्थकता है। जो साहित्य मनुष्य के सुख दुख का साझेदार नहीं, उससे मेरा विरोध है। मैं अपनी कविता द्वारा मनुष्य बनकर मनुष्य तक पहुंचना चाहता हूं। वही मेरी यात्रा का आदि है और वही अंत। रास्ते पर कहीं मेरी कविता भटक न जाए, इसलिए उसके हाथ में मैंने प्रेम का एक दीपक दे दिया है। मानवीय संबंधों में मेरे विचार से प्रेम सर्वश्रेष्ठ संबंध है। वह एक ऐसी हृदय साधना है जो निरंतर हमारी विकृतियों का शमन करती हुई हमें मनुष्यता के निकट ले जाती है। व्यक्ति के जीवन की मूल विकृति मैं अहम को मानता हूं, जो सामाजिक रूप में स्वार्थ का रूप धारण करता है। घृणा, द्वेष, दंभ, वैषम्य, युद्ध, संहार, इन सब का कारण यही अहम है। इससे मुक्त होने में मनुष्य की मुक्ति है। मेरी परिभाषा में इसी अहम के समर्पण का नाम प्रेम है और इसी अहम के विसर्जन का नाम साहित्य है। जो प्रेम का इष्ट है, वही साहित्य का लक्ष्य है। इसलिए मेरे विचार से अपनी अंतिम रूप में प्रेम साधना के समान साहित्य साधना भी हृदय साधना है। कवि बनना है तो पहले महान मनुष्य बनो, यही मेरे काव्य का शीर्ष है। तो प्रेम और विशेष रूप से मानव प्रेमी मेरी कविता का मूल स्वर है। आदमी हूं, आदमी से प्यार करता हूं, यह मेरी कमजोरी भी है और शक्ति भी।
कमज़ोरी इसलिए कि घृणा और द्वेष से भरे आज के संसार में मानव प्रेम के गीत गाना अपनी पराजय की कहानी ही कहना है। पर शक्ति इसलिए है कि मेरे इस मानव प्रेम ने मेरे आसपास बनी हुई धर्म, कर्म, जाति पाति आदि की दीवारों को ढहा दिया है और वादों के भीषण झंझावात में मुझे पथभ्रष्ट नहीं होने दिया। जब मैं अपना सत्य खोजने निकला था, पर्वतों ने झुका शीश चूमे चरण, बाह डाली कली ने गले में चंचल। एक तस्वीर तेरे लिए किंतु मैं साफ़ दामन बचाकर गया ही निकल। मेरे पास मनुष्य की तस्वीर थी, इसीलिए मैं रास्ते में नहीं भटक सका। इसीलिए वो मेरी शक्ति है। मेरी भाषा के प्रति लोगों की शिकायत रही है कि न तो वो हिंदी है और न उर्दू। उनकी ये शिकायत सही है और उसका कारण ये है कि मेरे काव्य का जो विषय मानव प्रेम है, उसकी भाषा भी इन दोनों में से कोई नहीं है। हृदय में प्रेम सहज अंकुरित होता है और वह जीवन में सहज ही हमें प्राप्त होता है। जो सहज है, उसके लिए सहज भाषा ही अपेक्षित है। असहज भाषा में यदि वह कहा जाएगा तो अनकहा ही रह जाएगा। प्रत्येक समाज की एक सहज भाषा होती है। मैं जिस समाज में रहता हूँ, उस समाज की सहज भाषा वही है जिसमें मैं कविता लिखता हूँ। प्रगतिवाद, प्रयोगवाद तथा अन्य वादों के रूप में जो विवाद आज हिंदी में प्रचलित है, उनमें मेरी आस्था नहीं। यद्यपि मैं प्रगति को जीवन का इष्ट मानता हूँ और प्रयोग को प्रगति का सहायक, किंतु न तो किसी वाद विशेष से आक्रांत प्रगति का मैं पोषक हूँ और न किसी सिद्धांत विशेष से संबंधित प्रयोग का हिमायती। जीवन के वाक्य पर विराम चिन्ह नहीं रखा जा सकता। उसको बाँध देना उसकी गति को अवरुद्ध कर देना है। साहित्य जीवन का उपनाम है। मेरी दृष्टि में वही साहित्य श्रेष्ठ है जो हमें हमारे व्यक्तित्व के संकुचित घेरे से निकालकर अधिक से अधिक विश्व मानवता के निकट ले जाता है। वास्तविक प्रयोग मेरे निकट वो है जो विचार प्रयोग के साथ साथ भाषा, छंद, लय, तान आदि के भी प्रयोग करता है।
विचार प्रयोग को छोड़कर अन्य सभी प्रकार के प्रयोग मेरे विचार से फैशन है और वे पेरिस की सड़कों पर ही प्रतिष्ठा पा सकते हैं। वृंदावन या अयोध्या की गलियों में नहीं। यहाँ तो सुर मीरा की तन्मयता और तुलसी का जीवन दर्शन ही अपेक्षित है। और फिर ऐसा हृदय जो कह सके, कोई नहीं पराया, मेरा घर सारा संसार है।